आज मैं आपको बताऊंगी कि आप बहुत ही आसानी से अपने घर पर सोप कैसे बना सकते हैं एक नैच्रल हरबल सोप जो आपके स्किन की सारी प्रॉब्लम दूर कर देगा फ्रेंज तो इस सोप को जरूर बनाए फ्रेंज और मुझे कमेंट करें और मुझे बताएं कि आपको अब इसी तरह से नही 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 आती रहती हूँ तो प्रेंज अगर आपको मेरी वीडियो अच्छे लगते हैं तो प्रेंज मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्स्ट्राइब कर देएं प्रेंज रही है को लेकर पूरी दुनिया उससे पर यॡूरून से आप सुरकषिति रहें आज अप लोगों को भी सुरक्षित रखें ए दिन पी क्यों हीओ कि प्रॉब्म्स तो गही मही आती है love में सबके तो पूर दिन भी बीच जाएगे फ्रेंस, तो थोड़ा सा सुरक्षित रहें, थोड़ा सा इंतजार करें, थोड़ा कोरुना वाला महल जो भी है वो खत्म होने दें, उसके बाद ही आप जाये की कोशिश करें, घर रहें और फुष्छ रहने की कोशिश करें, पॉस्टिट र लुष्ट प्रेंस, तो प्रेंस, आपने मिजे कुछ टाइम से काफी पेयार दिया है था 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 रहें से बना सकते हैं, और उससे हमें क्या-क्या ब्यूटी बेंपिस मिल सकते हैं, तो चलिए मैं इपको लेकर चलती हूँ, अपनी ये किचिन वाली दुनिया अम मैं मिल्क बेश ले रही हूं, मिल्क सोव बेस हमारे में स्किन के लिएłem कि ये भी हाइद энерг हों, तो कोई पेस ले सकते हैं मिल्क-फ्री हो जिसमें दूद मिला हुआ ना हो और आप चाहते हैं अगर आपके स्किन को मिल्क सूट नहीं करता तो आप फ्री सोप बेस यूज़ कर सकते हैं अगर आप चाहें तो आप नॉर्मल अगर आपके पास कोई साबून है घर पे जो पड़ा है अल्रेडी आप उसमें भी अपनी कोई भी चीज़ें अगर मिक्स करना चाहते हैं कुछ तो आप यह सोप बेस की जगर वह सोप यूज़ कर लें जो आपके पास है और आप उसमें ह जो चीज़ें चाहें मिक्स कर सकते हैं और वह आपके लिए एक नैच्रल हर्वल सोप हो जाएगा जो बहुत सादा एफेक्टिव हो जाएगा आपके लिए बहुत सादा फायदेमंद हो जाएगा सोपेस को फ्रेंस आप छोटे-चोटे टुकडों में इस तरह से गट कर ले पहला सादून मैं पहला बनार हैं फ्रेंस फ्रेंस यह आपको सादा फायदेमंद होने बाला है क्योंकि अगर आपको डर्क सर्कल की प्रॉब्लम में अगर आपकी सकन टोन थोडी डर्क है तो आप इस सादा माल कर सकते हैं और आपकी स्कन बहुत ज्यादा सॉप भी हो पहुत जादा फायदे मंद होता है अब मैं इसमें अप गलीष sırी हैं अच्छे से जो भी फ्रॉब्रम होती है पिंपल है या ड़ तो प्रेंस आप देख रहे हैं इसका कितना प्यारा सा टेक्स्ट्र आया है अच्छे से मिक्स कर लें तो बनानी के लिए पहले एक बड़े बरतन में हम पानी लेंगे अब उसमें चोटी सी कडोरी डालेंगे अब हमें डिरेक्ली सोप बेस उसमें नहीं डालना हमें पानी का इस्तिमाल बिल्कुल भी नहीं करना है इस तरह से आप जब पानी बॉयल हो जाए अच्छे से उसके बाद आप जो खाली बरतन है जो आपकी कटोरी है उसमें आप ये सोप बेस डालें फ्रेंस और उसे हलके हलके दीरे दीरे इस तरह से लिक्विट फॉर्म में आने दे जै मिक्स करने के बाद आपको सिर्फ इसे एक मिनट तक ही आपको चलाते रहना है उसके पाद जैसी एक मिनट हो जाते हैं आपके आप इसे तुरंत ही अपने मोल्ड में इसे भर कर रख लें ताकि आपको एक प्रॉपर सोप का शेप लन जाए मैंने यहां पर मिल्क सोप बेस करते हैं अगर आप उसमें मिल्क एड़ करते हैं तो आप उसमें प्रॉपर हैं क्ली सरीन हैा और ही उसमें इलक से एक दों में लुक्र कर सकते हैं चार कोलख के लिए और एक बहुत ईच्छा नेचर्ड टॉबर का भी काम करता है क्रूप का कौता स्कुरब और फोब नारी ह से जटे भी आपकी डेट सेल्स है आपकी स्किन में जो दूल गंदगी है वह सारी दूर करने में बहुत ही है चारकोल मुलेथी भी हमारे स्किन के लिए बहुत जादा फायदे मंद होता है तो मैं यहां पर एक चम्मच मुलेथी पाउडर ले रही हूं और उसमें मैं एक क्हel Um SM см में के यह अका सकते है इसे आपकी डेट सकिन दूर हो जाएंगी प्रिंळ मैंने यह तो आप रवुत्र यूडि कर सकते हैं आपको जो अच्छा लगया और खाया जो से लिख्विट उसके बाद आप आप इस तरह से मिंक्स कर एकट दे क्रें अश़ कर सकते हैं दो बाद अपने मोल्ड में आप इसे फिर से अच्छे से भरके रख लें ताकि आपको एक प्रोपर ली शेप मिल जाए फ्रेंस आप पूरी वीडियो देखिए ताकि आपको सारी इंफोर्मिशन अच्छे से मिल पाए और आपका सोप एक अच्छे से प्रोपर शेप में बन और इसे हीbiscous flower की नाम से भी जाना जाता है ओर लिए नोमली हेरी घर में मिल जाता हैesque और इसकी इसके इसतमाल से आपकी जुरियों माली प्रॉब्लम आपकी डाग स्किन की वाली प्रॉब्लम हो या फिर आपकी इसकिन में अगर बहुत जादा ड्राइनेस वाली प्रॉब्लम में वो सारी दूर हो जाएंगी यह है नीम का पेट बहुत ही आसानी से हर जगे पे मिल जाता है और आप इसके पते चाहें तो सुखा लें इस तरह से उसका पाउडर बना लें और आप उसे किसी भी फेस पैक के लिए भी प्रेंस कर सकते हैं यहां पर आप एक चम्मच नीम का पाउडर ले लें फ्रेंस जो मैंने अपने घर में ही इसे सुखा कर बनाया था और आप सीच और अब इस तरह से इलोवेरा इड़् करना चाहते हैं तो आप इसमें नैचरल है कट लें और अगर आपके पास अगर फ्रेश अलो बेरा नहीं है तो आप कोई एलोवेरा जल भी यूज कर सकते हैं तो आप उसमें 1 चम्मट अलो बेरा जयल मिक्स कर लें तरीज़िस किस तमाल से आपकी जितने भी लाइनिंग वाली पराब्लम है जो आपके स्किन में चोटे-चोटे लाइन्स बन गई हैं आखों के नीचे आपके फॉड हेट पे या आपको आपके स्किन बहुत ज़्यादा ड्राय है आपके स्किन की रंगत अगर ठीक करनी है तो आप इसका इस्तमाल करें फ्रेंस बहुत ही जल्द फायदा होगा आपको अच्छे से मिक्स करके रहने दें इसके पाद आप इसे किसी भी शेप देने के लिए आप चाहें तो आप किसी मग कप या कोई भी ऐसा बर्तन जो सॉफ्ट होना चाहिए बट फ्रेंस वह सॉफ्ट हो थोड़ा आसानी से मुड़ जाए या कोई खाली पड़ा हुआ कुछ अच्छे से प्रॉपर ली इसमें कोकोनट ओल लगा लें चारो तरफ और उसके बाद इसे अच्छा सा शेप दे सकते हैं उससे भी आपको एक प्रॉपर सोप का शेप मिल जाएगा अगर आप मोल्ड यूज नहीं करना चाहते तो आप इसका इस्तमाल कर सकते हैं और उससे अच्छिक आपको एक प्रॉपर का शेप मिल जाएगाँ तो इस तरह से अब मैं टेनी के लिए भर रही हो आप देख रहे हैं इसका कितना ही प्यारा कलर आया है बहुत ही प्यारा कलर आया है फ्रेंस अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं मैं उसका रिप्लाइज जरूर करूंगी फ्रेंस नेक्स सोप में यहाँ पे बनारी हो टर्मरीक एन लेमन काफी हट तक निखाने में मदद करता है और इससे आपकी पिंपल वाली प्रॉब्लम भी कम हो जाएगी और अगर आपके इसकी गर्मियों में बहुत जादा ड्राय हो जाती है तो भी आप इस सोप का यूज कर सकते हैं और इससे आपकी जो ड्राइने से स्किन की बहुत हट तक कम हो जाएगी या बिल्कुल ही खत्म हो जाएगी अगर आप इसका इसका इस्तमाल रेगलर्ली करते हैं तो इसके लिए आप सिर्फ एक नीबू कट करें और उसका पेस्ट बना ले अच्छे से अगर आप ज्यादा सोप बना रहे हैं तो आप उसके लिए तीन चार लैम तर्मरीक हमारी स्किन के लिए हमारी रंगत को निखाने में बहुत ही जादा है शादियों में भी उप्टन में हल्दी का यूज़ किया जाता है क्योंकि उससे रंगत बहुत ही जल्दी निखर जाती है और हमारी स्किन में एक नैच्रल ग्लो भी आता है तो अगर हम इसे र तो आप फेस्पेक ना इस्तिमाल करके आप इसे डेली यूज करते हैं तो भी आपको उत्ता ही फायदा पहुंचेगा कि नीबू को चिलके के साथ पीसना है और आप चाहे तो एक नीबू का रस निकाल ले और आप दोनों को मिक्स कर सकते हैं थोड़ा सा टर्मरिक मिक्स कर ल करने में कोई प्रॉब्लम ना हो तो बहुत जादा अगर उसमें अगर यह मिक्स्चर मिक्स कर दिया तो उससे सोप प्रॉपर जमेगा नहीं और वह शेप भी नहीं लेगा और आपका साबुन बिल्कुल भी तयार नहीं होने वाला उसके बाल तो आप उसमें थोड़ा कम मि मौल्ट में डालके भर लिया है और अब मैं इसे 30 मिनट के लिए फ्रिज करूंगी अगर आपके पास फ्रिज नहीं है तो आप इसे 5-6 घंटे के लिए आप इसे सूखने दे अच्छे से जब एक बार यह प्रॉपरली जम जाता है उसके बाद आप इसे आसानी से रागलर बढ़ता है प्रिज़ अब देख सकते हैं कि कितने प्यारी प्यारी सोफ बनें फ्रेंट मैंने यूज भी तो आप पहले कोई भी च HISार करती हूं पहले मैं स्तमाल करती हूं आपके साथ मैं शेयर करती हूं अगर आप चाहते हैं किआपके सोब में एक अच्छी सी अगर आप नहीं यूज़ करना चाहते तो आप ना करें फ्रेंस बट अगर आप चाहते हैं कि आप एक प्रॉपरली आपको किसी तरह की एक अच्छी खुश्मु चाहिए से जैसे लेमन का है या किसी भी फ्लार का है फ्रेंस तो आप उसके लिए एसेंशन्चल ओयल यूज़ कर सकते हैं वह आपको आउनलाइन मिल जाएगा यह सोब बेस हो या फिर मॉल्ड हो यह सब आपको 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 अच्छे लगते हैं अगर सच में पसंद आते हैं तो प्लीज मेरे वीडियो को मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और शेयर भी कर देंड़ ना फ्रेंस थे संदर के वा थे वीधि कर दूर वो और ए बिल्सक्राइब का ऍरव्र यह सब्सक्राइं ने एपके डबी